नमस्कार दोस्तों, Fantasy Sports Professor के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे fantasy tips and best Dream11 combination for Ajax versus NEC Nijmegen. ये है दोस्तों dutch league का मैच जो कि 15 अगस्त को रात में साढ़े बारह बजे से होगी। कल की गेम्स हमारी मिक्स रही थी, हमने जो दोपहर वाली जो के लीग वाली मैच थी उसमें मिस कर दिया था। It didn't go out as planned, but we made a brilliant comeback in women's 100 match. वहां पे क्लीन स्वीप किया था। Men's 100 we struggled, but we ended up doing very well in the Bundesliga match. Premier League वाली मैच में अगेन मिक्स्ड रिजल्ट रहा था, some of you would have won, some of you would have not won. कोशिश करेंगे कि इस गेम में हम फिर से विनिंग वेज में रिटर्न कर जाएं। यदि आपको हमारा काम पसंद आता है तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, because यहीं पे आपको टाइमली अपडेट्स मिलती रहेंगी जो भी मैच प्रीव्यूज हम रिलीज करते जाएंगे। आप ही के लिए दोस्तों हमने एक वीडियो बनाया है around best fantasy sports apps. ये वो वीडियो है जहां पे हमने इंडिया के जो भी Fantasy Sports Apps हैं उनको एनालाइज करा है, उनके अलग-अलग फीचर्स को देखा है, किस ऐप पर आपको मिलते हैं मैक्सिमम साइन अप बोनस, कौन सा वो ऐप है जहां पे कमीशन सबसे लो है, क्या कोई ऐप है जहां पे आपको डेली 20,000 फ्री में जीतने का मौका मिल रहा है, क्या ऐसे कोई ऐप्स है जहां पे आपके लिए bowling league, second innings, live fantasy ऐसे नए-नए तरह के फैंटेसी गेम्स अवेलेबल हैं। The answer to all of this is yes. जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा ये वीडियो। 12 मिनट का वीडियो है, बट इसमें आपको पूरा पूरा कवरेज मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये वीडियो समाप्त होने के बाद आप जरूर उसको चेकआउट कर सकते हो और यदि पसंद आए तो उसको लाइक करना मत भूलिएगा। ये गेम है दोस्तों डिफेंडिंग चैंपियंस आयैक्स का वर्सेस NEC। आयैक्स अपना, अ, पिछला सीजन 88 पॉइंट्स के साथ जीता था। 2020-21 वाली जो इनकी सीजन थी वहां पे they did a fabulous job और कोशिश करेंगे इस गेम में भी to come back to winning ways. इनकी सीजन को एक झटका जरूर लगा है, आगे चल के डिस्कस करेंगे कि क्या वो झटका लगा था, but yes they should be raring to go, you know in this game against the promoted side NEC, जो कि 4-5 साल बाद खेल रही है dutch league में। इन्होंने अपना प्लेऑफ्स का जो फाइनल्स था वो जीता था and they have made it so far, but history इनके अगेंस्ट है इस पर्टिकुलर फिक्चर में। क्यों मैं ऐसे कह रहा हूं आगे चल के डिस्कस करेंगे, but this should be a one sided win for Ajax. हमारे हिसाब से ये three nil four nil final kind of a game हो सकती है इन फेवर ऑफ आयैक्स। पिछले 4 गेम की परफॉर्मेंस देखते हैं दोनों टीम की। झटका जो आयैक्स को लगा है इस सीजन वो है ओपनिंग जो सुपर कप वाली गेम थी, they lost four nil to PSV.
जो कि अपने आप में एक सॉर्ट ऑफ, uh, कलंक है on Ajax who seemed to be the better side, but PSV ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दी थी उसके दिन। उसके पहले लीड से वो फोर नील जीते थे अपना club friendly. They ended up drawing with Bayern and Leipzig. NEC अपना लगातार तीसरा क्लब फ्रेंडली जीता है, three nil, one nil, two nil वाली स्कोर लाइन से तीन क्लीन शीट रखी है, बट इस गेम में सब कुछ उनके अगेंस्ट होगा as far as historical stats, as far as the strength of the squad is concerned. क्यों मैं बार-बार हिस्ट्री पे एम्फेसाइज कर रहा हूँ, वो इसीलिए आयैक्स के अगेंस्ट उनके घर पे NEC पिछले 40 साल में एक भी बार नहीं जीती है। That's quite a statistic and that shows NEC traditionally struggle करी है इस पर्टिकुलर ग्राउंड पर, इस पर्टिकुलर ओपोनेंट के अगेंस्ट। पिछला 22 मैच आप देखोगे इन दोनों टीम्स के बीच में, आयैक्स उसमें अनडिफीटेड रहा है। इनफैक्ट आयैक्स dutch league में पिछले 23 मैच में अनडिफीटेड है। लास्ट 11 मैचेस आप देखोगे आयैक्स और निजमेगन की, तो उसमें आयैक्स ने हर मैच में एटलीस्ट 2 गोल स्कोर करे ही करे हैं। निजमेगन अपने लास्ट 3 अवे गेम्स में से 2 में हारा है। Everything seems to be pointing towards an Ajax victory. हमारी एक्सपेक्टेशन है ये two nil three nil kind of a game आराम से हो सकती है इन फेवर ऑफ आयैक्स। ऐसे और इंटरेस्टिंग स्टैट्स और Analysis के लिए आप हमारा फ्री TELEGRAM Channel Join करना मत भूलिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहली कमेंट में भी आपके लिए छोड़ा हुआ है, और वहीं पे आपको not just this game but ऐसी कई सारी cricket, football, I think football की लगभग हर एक गेम हम कवर करते हैं, क्रिकेट की भी मेजॉरिटी ऑफ द गेम्स हम कवर करते हैं, barring some T ten here and there. पूरी कवरेज मिलेगी आपको हमारी फ्री TELEGRAM Channel पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहली कमेंट में है, फटाफट उसके साथ आप जुड़ सकते हो ताकि आपको हर एक गेम की अपडेट मिलती रहे। बात करते हैं दोस्तों एक्सपेक्टेड 11 की। आयैक्स की तरफ से the most exciting name on this you know, uh, 11 is going to be Berghuis, जो कि इनकी नई साइनिंग है, काफी एक्साइटिंग प्लेयर है। देखते हैं वो कैसे जेल होते हैं इस पर्टिकुलर गेम में। Haller will lead the attack for them, Tadic, Sanchez और बेरगुइस ये तीन रहेंगे इनके मिडफील्ड में। ब्लाइंड, ग्रावेनबाख रहेंगे इनके होल्डिंग मिडफील्डर्स, रेंज, मार्टिनेज, टिम्बर और मजराउ ये चार रहेंगे इनके four defenders. Pasveer will be the goalkeeper for them. NEC Nijmegen की बात करें तो Branderhorst will be their goalkeeper, Ruiz, Marquez, Odenthal और एल कराउनी ये चार रहेंगे इनके defenders. Pröpper and Schöne will start in central midfield for them. Maatsen, Duelen, Okita ये तीन रहेंगे इनके अटैक में अलॉन्ग विद ब्रुइन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एक मस्ट हैव पिक है फ्रॉम दिस साइड। बेरगुइस का अगर रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों तो की प्लेयर्स में यहाँ पे लिस्टेड नहीं होंगे because he was playing for another side last season, but he is somebody who bragged I think 19 goals and 13 assist last season if I am not wrong. Tadic was the leading scorer for Ajax, 14 goals, 17 assists के साथ। Haller had 11 goals, 5 assists, but Haller played half the games, almost half the games versus Tadic. Tadic, Haller, Berghuis ये तीनों रहेंगे हमारे strong captaincy vice captaincy option भी और must have picks for this game.
इनको आप अपनी टीम्स में मत ड्रॉप करना। Gravenberch had 3 goals 5 assist and Rensch had 3 goals 2 assist last season. NEC की तरफ से Bruin is was their leading scorer, 11 goals 5 assist के साथ एक मस्ट हैव पिक हो जाएंगे इस पर्टिकुलर गेम में भी। Okita is another important player from this side, 4 goals 3 assist पे था ये last year. Al Karaoui had 3 goals 6 assist, Van Rooij had 3 goals 4 assist और ये कुछ प्लेयर्स हैं यहाँ से जो हमें ध्यान में रखने हैं। गोलकीपर आप NEC का ही लोगे because Ajax will have multiple shots on target, which means की सेव्स पॉइंट्स आ सकते हैं थ्रू दी NEC गोलकीपर। देखते हैं दोस्तों अब हमारी सजेस्टेड Dream11 और क्या हम कॉम्बिनेशन के साथ जा रहे हैं। टाडिच, हालर एंड ओकीटा, इन तीनों को पिक किया हुआ है and all three of them are good captaincy vice captaincy options in themselves. Tadic, Haller दोनों ने पिछले सीजन काफी मचाया था, बट अभी इनके लिए सप्लाई और क्रिएटिविटी भी काफी बढ़ जाएगी बिकॉज मिडफील्ड में आ जाएंगे बेरगुइस, जो कि एक मस्ट हैव पिक हो जाएंगे इस पर्टिकुलर गेम में। इनफैक्ट एक टॉप कैप्टनसी ऑप्शन भी आप कंसिडर कर सकते हो। इनका साथ निभाएंगे मिडफील्ड में ब्रुइन, जो कि लीडिंग स्कोरर थे लास्ट ईयर NEC के लिए एंड एक must have pick for this game as well. एक जीएल कॉम्बिनेशन जहां पे आप एक 1 all draw 2 all draw के लिए जा रहे हो, वहां पे ब्रुइन को एज वीसी जरूर ट्राई कीजिएगा। Schon is a third midfielder और ये 8 ग्रेड का प्लेयर है। इसी के साथ हमारा 3 मैन मिडफील्ड 3 मैन अटैक हो चुका है। देखेंगे कि हमने डिफेंस में कैसे लोड करा है। We been consistent in our you know expectations की एक क्लीन शीट आ सकती है यहाँ पे आयैक्स के लिए और हम भी हमारे डिफेंस को उसी तरीके से लोड करेंगे। बट आगे चलने से पहले यदि आपको हमारा काम पसंद आता है तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर दोगे तो आपको टाइमली अपडेट मिलती रहेंगी the moment we load any video of any match in terms of its preview. TELEGRAM Channel पे फाइनल गेम मिलेगी, फाइनल टीम मिलेगी along with the logic, link उसका डिस्क्रिप्शन में है। डिफेंस में we got Daley Blind, Mazraoui और मार्टिनेज, तीनों को पिक किया हुआ है from Ajax. Branderhorst is a goalkeeper from NEC, हमने ऑलरेडी डिस्कस करा है। The reason for picking the NEC goalkeeper is because Ajax will have multiple shots on target, which means saves के पॉइंट्स आ सकते हैं वहां से, वर्सेस एन आयैक्स कीपर जिसका अपसाइड पोटेंशियली होगा एक क्लीन शीट आना। पेनल्टी सेव करता है कि नहीं, इट्स अ 50-50 कॉल, अगर मिलती है नहीं मिलती है and so on and so forth, उस बेसिस पे हम कभी भी अपना गोलकीपर सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं। 10 प्लेयर पिक हो चुके हैं, 6 आयैक्स से, 4 NEC से, 10.5 क्रेडिट्स बचे हुए हैं। करंट कंस्ट्रक्ट है हमारा 3-3-3, 3 डिफेंडर्स, 3 मिडफील्डर्स, 3 स्ट्राइकर्स और एक गोलकीपर। तो जो 11th प्लेयर हमारा आएगा जो हमें मल्टीपल कॉम्बिनेशन दे सकता है, specially from a grand league perspective, ये 11th प्लेयर एक डिफेंडर या एक मिडफील्डर ही हो पाएगा। 3 फॉरवर्ड्स ऑलरेडी पिक कर चुके हैं जो हमारे हिसाब से बेस्ट पिक्स हैं फॉर दिस गेम, और इसीलिए अटैक में हम कोई और प्लेयर नहीं पिक कर पाएंगे। तो रेंच, टिम्बर, ये दोनों अच्छे ऑप्शन हैं from Ajax if you are going for a 2-0 या 3-0 kind of a score line. Gravenberch is also a good option 3-0, 4-0, 5-0 kind of a combination के लिए। अगर आप 3-1 या 2 ऑल एक बिजार कॉम्बिनेशन में जा रहे हो तो वहां पे Pröpper can be a good option जो आप अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो। मोटा मोटा दोस्तों सैंपल टीम आपके साथ शेयर कर दी है। फाइनल टीम मिलेगी डेडलाइन से 10 टू 15 मिनट्स पहले हमारी फ्री TELEGRAM Channel पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और पहली कमेंट में भी आपके लिए छोड़ा हुआ है।
याद रखना है दोस्तों, हमारी जो TELEGRAM Channel होती है वहां पे हम टीम्स आपको देते हैं डेडलाइन से 10-15 मिनट पहले, along with the logic, write up, different combinations etcetera. बहुत गूढ़ा लगता है ये करने के लिए, बिकॉज हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको आत्मनिर्भर बना सकें, आपको सिखा सकें कि कैसे अपनी टीम्स खुद से बनानी है, कैसे कॉम्बिनेशंस खुद से ट्राई करने हैं। ये हम नहीं चाहते हैं कि डेडलाइन से 2 मिनट पहले हमारी टीम दे दी और एक्सपेक्ट करें कि आप ब्लाइंडली हमारी टीम्स कॉपी करते चलो। उद्देश्य ये पूरी चीज करने का ये है कि आप खुद से अपनी टीम्स बनाना सीख सको basis the research that you do. But याद रखना है, फैंटेसी स्पोर्ट्स में एक फाइनेंशियल रिस्क भी इन्वॉल्व होता है, इसमें लत लगने की पॉसिबिलिटी भी होती है, तो रिस्पॉन्सिबल गेमिंग करना है। जितना अपना रिस्क एपेटाइट हो उसके हिसाब से आप इसमें एंगेज करिएगा। All the very best to you and thank you so much for your time.